Good morning students, how are you? I hope you all are good and doing a good job. तो आज मैं आपको करा रही हूँ आपकी वर्कशीट नंबर 123 बी पार्ट। ये आपकी EVS की वर्कशीट है और इसकी डेट है सेकेंड दिसंबर 2021 और ये आपकी जो बुक है Looking Around की unit 8 Reaching grandmother's house से ली गई है। तो before starting this worksheet you have to write down your class with your section A B C D, your name and your teacher name. After that you have to start this worksheet. चलिए हम भी शुरू कर देते हैं आपकी वर्कशीट। प्यारे बच्चों, पिछले पाठ में हमने ओमना की यात्रा का एक अंश जाना। अपनी लंबी रेल रेल यात्रा के बाद अब ओमना कोट्टायम पहुंच चुकी है। बच्चों, जब भी कोई यात्री रेलगाड़ी से सफ़र करना चाहता है तो उसे रेलवे समय सारणी की ज़रूरत पड़ती है। इसके ज़रिए ही बहुत सी जानकारियाँ जैसे कि गाड़ी का आरंभ स्थान, गंतव्य स्थान इत्यादि मिलती हैं। आज हम रेलवे समय सारणी के बारे में जानेंगे, यानी कि जो रेलवे का टाइम चार्ट होता है, टाइम टेबल होता है, उसके बिना हम नहीं जान सकते कि रेलगाड़ी कब आएगी, कितने बजे आएगी, कितने बजे पहुंचेगी, कहाँ से आएगी, कहाँ जाएगी, ये सारी चीज़ें। ठीक है, तो आइए उसी के बारे में जानते हैं। बच्चों, आपको नई दिल्ली रेलवे स्टेशन की रेलवे समय सारणी का एक नमूना नीचे दिया गया है। इसे ध्यान से देखिए और अपने अध्यापक व अध्यापिका की सहायता से पूछे गए प्रश्नों के उत्तर अपनी कॉपी में लिखिए। देखिए यहाँ क्या दिखाया गया है। समय सारणी का मतलब है टाइम टेबल। जैसे हमारा स्कूल का टाइम टेबल होता है ना कि हमारा फर्स्ट पीरियड किसका होगा, सेकंड किसका होगा, किस समय शुरू होगा, किस समय हमारी छुट्टी होगी, तो उसी तरीके से ये रेलवे का भी समय सारणी है। ठीक है, जैसे यहाँ पर ये गाड़ी संख्या लिखी हुई है, जो भी गाड़ियाँ होती हैं उनकी संख्या दी गई होती है। जैसे हमारे घर में अगर कार है, कोई मोटरसाइकिल है, कोई स्कूटर है, तो उसका नंबर होता है। उसी तरीके से गाड़ी का नंबर है। फिर गाड़ी का नाम होता है, जैसे हमारी गाड़ियों के नाम होते हैं ना, जैसे हमारे पास मान लीजिए हीरो होंडा की मोटरसाइकिल है या आ, आपकी जुपिटर स्कूटी है या कुछ भी ऐसा। फिर ये होता है उसका समय, आने का समय कि रेलवे स्टेशन पर वो किस समय आएगी। ये होता है जाने का समय, इनकी रेलवे स्टेशन पर कितने बजे जाएगी, कितने कहाँ से जाएगी। ये इसका आरंभ स्थान होता है और ये इसका पहुंचने का स्थान होता है, यानी कि जहाँ से शुरू होगी और जहाँ तक जाएगी। ठीक है, तो अब इससे जुड़े हुए कुछ प्रश्न दिए गए हैं हमें, हम उनको हल करने की कोशिश करते हैं। चलिए, पहला प्रश्न है, पंजाब मेल की गाड़ी संख्या क्या है। अब देखिए यहाँ पर पंजाब मेल की गाड़ी कौन सी है। देखिए पंजाब मेल की कौन सी गाड़ी है, पंजाब मेल की हमारी ये लास्ट वाली गाड़ी है। तो इसकी संख्या क्या है, गाड़ी संख्या क्या है, इसकी गाड़ी संख्या है एक दो एक तीन सात, यानी बारह हजार एक सौ सैंतीस। ठीक है, बारह एक सौ सैंतीस भी हम इसे कह सकते हैं। अब रेलगाड़ी संख्या बारह चार सौ बहत्तर के आने का समय क्या है, यानी कि one two four two seven का आने का समय क्या है। अब ये देखिए कौन सी गाड़ी है, ये ये वाली गाड़ी है आपकी, यानी कि स्वराज एक्सप्रेस। उसके आने का समय क्या है, इक्कीस पैंतीस। इक्कीस पैंतीस का क्या मतलब हुआ है, कितने बजे आएगी ये हमारी आएगी इक्कीस, कितने बजते हैं चौबीस घंटे के समय में बारह बजे, जो रात के बारह बजेंगे वो चौबीस, उसके बाद तेईस यानी ग्यारह बजे, यानी उसके बाद बाईस यानी दस बजे, और इक्कीस होते हैं हमारे नौ बजकर पैंतीस मिनट। तो हम यहाँ पर इक्कीस पैंतीस पी एम लिखेंगे। वैसे इक्कीस पैंतीस से वैसे ही समझ में आता है कि ये पी एम का समय है, ठीक है? सर्वोदय एक्सप्रेस के जाने का समय क्या है? अब सर्वोदय उदय हमारी ये वाली है, इसके जाने का समय क्या है? ये है चार पचास। चार पचास का मतलब है ये मॉर्निंग का चार पचास है ए एम ठीक है, सुबह सुबह, बिल्कुल सुबह सुबह चार बजकर पचास मिनट पर ये जाएगी। उसके बाद है स्वराज एक्सप्रेस दिल्ली नई दिल्ली रेलवे स्टेशन से कितने समय के लिए, रेलवे स्टेशन पर कितने समय के लिए रुकती है? ठीक है, स्वराज एक्सप्रेस देखनी है हमें, ठीक है। स्वराज एक्सप्रेस जो है हाँ, कटरा से बंदा स्वराज एक्सप्रेस नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पर कितने समय के लिए रुकती है? अब यहाँ पर देखिए हम इसका अंदाज़ा तो नहीं लगा सकते हैं क्योंकि इसका जो आरंभ स्थान है वो कटरा है और इसका गंतव्य स्थान बांद्रा टर्मिनल है, ठीक है। तो इसका हम अंदाज़ा किस तरीके से लगा सकते हैं? अच्छा हाँ ठीक है, ये हमारे दिल्ली रेलवे स्टेशन का ही तो दिया गया आने का समय और जाने का समय। तो यहाँ पर ये पहुँची है इक्कीस बजकर पैंतीस मिनट पर और यहाँ से चल देगी इक्कीस बजकर चालीस मिनट पर, यानी कि यहाँ पर कितने मिनट रुकी? ये यहाँ पर पाँच मिनट रुकी। अब इसको माइनस करके निकाल सकते हैं, देखिए इक्कीस चालीस माइनस इक्कीस पैंतीस, देख लीजिए पाँच और ज़ीरो, ये सब ज़ीरो जाएंगे, ये पाँच मिनट रुकी, ठीक है। तो दिल्ली रेलवे स्टेशन पर स्वराज एक्सप्रेस कितनी देर रुकी है? पाँच मिनट रुकी है। आगे देखते हैं, राजधानी एक्सप्रेस के आने का समय क्यों नहीं दर्शाया गया है? राजधानी एक्सप्रेस के आने का समय क्यों नहीं दर्शाया गया है? ये किस समय आती है? क्योंकि ये दिल्ली से स्टार्ट होती है। अगर ये यहाँ से जाएगी, इसका आरंभ स्थान क्या है? दिल्ली ही है, ठीक है। अगर जिसका आरंभ स्थान दिल्ली और यहाँ से जाने का समय इसका ये है तो इसलिए नहीं दिखाया गया इसका, ठीक है। तो हम क्या लिखेंगे, क्यों नहीं दर्शाया गया? क्योंकि क्योंकि इसका आरंभ स्थान दिल्ली है। इसका आरंभ स्थान दिल्ली है, तो ये जो दस बजकर कुछ समय दिया गया उसी समय ये हमारे दिल्ली रेलवे स्टेशन से चलेगी। आरंभ स्थान दिल्ली है, यहाँ लिख दीजिए दिल्ली है। अगला है पंजाब मेल के आरंभ स्थान के स्टेशन का नाम क्या है? तो पंजाब मेल देख लेते हैं, उसके आरंभ स्थान का क्या नाम है? पंजाब मेल के आरंभ स्थान का नाम है मुंबई। क्या है? मुंबई, ठीक है, मुंबई है। राजधानी एक्सप्रेस के गंतव्य स्थान का नाम क्या है? गंतव्य स्थान जो कि जहाँ से जाए, जहाँ पहुँचेगी, जाए, शुरू होगी दिल्ली से और पहुँचेगी कहाँ पर, वो स्थान को बताना है। और अगला प्रश्न हमारा भी बताते हैं हम आपको, पंजाब मेल किस स्थान तक, स्टेशन तक जाएगी? तो देख लीजिए, चलिए राज, राजधानी एक्सप्रेस दिल्ली से शुरू होकर कहाँ तक जाएगी? सियालदह तक जाएगी। और पंजाब मेल कहाँ तक जाएगी? फिरोजपुर तक जाएगी। तो लिख देते हैं यहाँ पर, राजधानी एक्सप्रेस का गंतव्य स्थान क्या है? सियालदह।
सियालदह और पंजाब मेल किस स्टेशन तक जाएगी? ये जाएगी फिरोजपुर तक, फिरोजपुर, ठीक है। तो इस तरीके से आपने अपना ये चार्ट पढ़ा। तो उम्मीद है आपको ये वर्कशीट समझ आई होगी। अगर समझ आई तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।